केंद्र सरकार ने कहा, जल्द कम होगे टमाटर के दाम। सरकार ने टमाटर के दामों में अचानक उछाल के पीछे मौसमी कारण बताया है। विस, नई दिल्ली, केंद्र सरकार ने टमाटर की कीमतों में आए तेज उछाल को अस्थायी और मौसमी कारण बताते हुए मंगलवार को कहा कि इसके दाम जल्द ही नीचे आ जाएंगे। मौजूदा समय में देश के कई शहरों में 100 रुपये और उससे भी अधिक दाम पर टमाटर बिकने की खबरें आ रही हैं। उपभोक्ता मामलों के विभाग के सचिव रोहित कुमार सिंह ने कहा कि टमाटर की कीमतों में तेजी एक अस्थायी समस्या है, हर साल इस समय ऐसा होता है। दरअसल टमाटर बहुत जल्द खराब होने वाला खाद्य उत्पाद है और अचानक बारिश होने से इसकी ढुलाई पर असर पड़ता है। उपभोक्ता मामलों के विभाग के पास उपलब्ध आंकड़ों के मुताबिक 27 जून को अखिल भारतीय स्तर पर टमाटर की औसत कीमत 46 रुपये प्रति किलो रही। हालांकि इसकी अधिकतम कीमत 122 रुपये प्रति किलो भी दर्ज की गई है। देश के चार मेट्रो शहरों की बात करें तो दिल्ली में टमाटर की खुदरा कीमत 60 रुपये प्रति किलो, मुंबई में 42 रुपये प्रति किलो, कोलकाता में 75 रुपये प्रति किलो और चेन्नई में 67 रुपये प्रति रुपये प्रति किलो हो चुका है। टमाटर का भाव मदर डेयरी के स्टोर पर भी 122 रुपये प्रति किलो भी दर्ज की गई है। टमाटर की अधिकतम कीमत किलो रही। हालांकि सरकारी आंकड़ों का कहना है कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर और कर्नाटक के बेल्लारी में टमाटर का भाव 122 रुपये प्रति किलो दर्ज किया गया है। दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में दूध एवं फल सब्जियों की बिक्री करने वाली मदर डेयरी के स्टोर पर भी टमाटर का भाव एक हफ्ते में ही दोगुना होकर करीब 80 रुपये प्रति किलो हो चुका है। मदर डेयरी के प्रवक्ता के अनुसार मानसून आने से टमाटर की फसल इस समय मौसमी बदलावों से गुजर रही है। हिमाचल और उत्तराखंड में बारिश होने से टमाटर की फसल प्रभावित हुई है और इसकी आपूर्ति भी मांग की तुलना में कम हो गई है।